यह सारा पैज्ट देखें कि यहां पर स्केलें पपडियां आई हुई है और हलकिल की घुजली पे इसमें रहती होती यह बहुत सालों से अइसे हैं ऐसे ही बॉड़ी के ओपर और भी पैषिदों से हैं यहां पर आप देखें कि पिटिंग तोड़ी थोड़ी थोड़ी पर खड़े बने हुए है कि प्राइसीज के टीटमेंट में अर्ली टीटमेंट क्यों इंपॉर्टन्ट होता है हम अपनी सारी वीडियो में बदाते हैं एक पेशेंट को आपको जबनी दिखाऊंगा कि 13 साल से किन के उपर स्राइसीज था और नेल्स के अंदर पीटिंग भी आया हुआ ऐसी केसि में इस बात के से अयुकरिक के बाद यह का समस्य हैं और प्रोटोकोल है यह किन के चीज़ों में में अव्प्रूप्मेंट करके यह देखना है कि अब हमारा टीटमेंट स्कस्पुल है तो पेशेंट के पैचिस को पहले में आपको लिखाता हूँ एक पैच दिखाना आपके सुराइशिस वादा जो है यहां पर आप जैसे देख रहे हैं यहां पर स्केल आई हुई है पपड़ियां आई हुई है और हलके-लकी खुझली भी इसमें रहती है यह पैच बहुत सालो यहां पर आप देखें कि पिटिं나 आफ नेर्थ है बीजें लिए मतिपल एरियाज के ऊपर फिटिंग ऑ आया हुआ है इस पींडब रशाल साल जब पर राया punya पर आटा फेशेंट को हुग घुकर आपके और बिजीज को नेर्ड के साथ जॉएंट में नहीं जाने देती और क्योंकि जो अग्रेसिव मेडिसिफ नहीं परता है तो प्रिकॉशन नहीं जा सकती है तो precautions क्या लेनी है और lifestyle modification क्या करना है ताकि हमें medicines कम खानी पड़े यह भी हम आज पेशन की quality of life के बारे में आज आज बात करते हैं आपको मैं दिखाता हूं पेशन की quality of life के बारे में बात करते हैं कि day to day activity में क्या क्या प्राइसिस के प्रेशन को problem आती है और जब हम काया का लपा treatment करते हैं तो हमें तिन पेरामेटर को देखके उनकी recovery को चेक करना है पेशन से बात करते हैं जब आपको यह स्केल है इसमें है कि जैसे अगर आपके बाड़ी पे इचिंग होती है तो तीन का मतलब बहुत जादा दो का मतलब उससे कम एक का मतलब है पर है तो पर है तो पीशत अगर आपके पेशन को ध्यान से देखें आतों की किसी भी उंगली में सोजन नहीं है यह बिल्कुल जो एंड फ्री है यहां पर लेकिन अगर अभी क्रेंगे तो यहां पर इंफ्लेम होके मोटा हो जाता है और पेशन के यहां पर आगे देखते हैं हाउस होल्ड जो घर के जर पिरो जाएंगे कपड़े खरीदते हैं कि मैं पूरी बाजु का कपड़ा घ्रीत हुं हाथ ऐसा कुछ इश्यू क्या स्कूर देंगे हम इसमें मतलब पैचछत को चिपाने के लिए मैं दिमाग में रहता है कि पूरे बाजू कहीं क्रीद हैं कि इसको हैं है इसा कभी कु आपने वाला एरिया ती नमबर से ओपन टू बोडी जहां मेर भी है वह इशु है ओफिस में गए और वहां लोगों ने कुछ कहा ऐसी कुछ मस्था है क्या दिकत आती है दो नमबर से लोग आज करते हैं फिर लोगों को इसके बारे में अभी ज्यादा वेर नहीं इसके बारे इसके लिए उसने कुछ कहा एका कभी कुछ हो अभी हम जीरो मांक देंगे फ्रेंड रिट्मेंट की बात करें कि पेशेंट जो फ्रीट्मेंट लेते हैं उसके फर्ट पढ़ता स्वेलेटी स्कूर का कैसे घर में आपने शुबह उथे और इसकी पकड़ी बेड़ गिरी हु है यह बात जी मांची में अलि हरत हसके है ऐसे यह बहूं इस बेस्टिट्मेंट लगंड़ में आन्यास में हुआ करता है सब्सक्राइब करते हैं तीन दो पांच साथ तीन दस तेरा पंदरा स्तारा ठारा उनिस बीस इकिस बाइस इनका यहां पर स्वेर्टी स्कोर निकल के आ सब्सक्राइब करते हैं तो आप यहां पार देखें कि ट्वंटी वन टू थर्टी इस एक्स्टीम इफेक्ट बाडी के ऊपर देखने में इनकी प्रॉब्लम बहुत थोड़ी सी है कि बहुत थोड़ा सा पैच है थोड़ा सा पैच बैच पे है लेकिन क्वालिटी ओफ लाइब करते हैं पेशन के मन बहुत से प्रशन होते हैं यह श्राइब कि पुछना चाहते हैं कि आकि सुराइजिस होने के कितने सालों बाद यह जॉइंक्ट में इंटर कर जाता है और उसके बाद एक सीवियर केस्ट बन जाता है बाड़ी के लिए तो यह बहुत important question है जब सभी patient हमारे से पूछते हैं कि joint involvement कब होता है क्या होता है जनली अगर तो genetic history positive है मतलब किसी को शूगर थायरेड या जाने का फित्रा रहता है अगर फैमिली क्लीन कोई कोई आटो इन डिजीजीज की हिस्टी उसके अंदर नहीं है तो seven to eight years लग जाते हैं जनली उसको नेल्स में जाने में और अगर पेशेंट यहां पर अपना lifestyle modification कर लेता है और खाने में हल्दी का entry हो जाती है हल्दी खाना पे है तो वहां पर ही डिजीज को रोका जा सकता है अगर lifestyle management नहीं हो रहा होता चलता रहता है तो टॉक्सिंस जो ब्रॉडी के अंदर बनते हैं और कुछ सालों के बाद और आर्थ्राइटिस कैसे होता है कि morning stiffness होती है कि सुबह पेशिन उटता है लगता है कि दुबहर के बाद ह प्रेश हो गए है कभी ऐसा फील आता है यहां पर अगर पेशेंट को गाइडेंस ठीक मिल जाती है तो वह चीजों को सब को वापस किया जा सकता है आज हम इनको मुझे शिखाएंगे इसके लिए और जो टीट्मेंट आज आज हम इनको स्कार्ट करेंगे तो हम क्या करेंग करेंगे और यूट्यूब का चैनल जो है उसके उपर बहुत सी इंफर्मेटिव वीडियो अवेलेबल हैं आप उन सारी वीडियो को बहुत ध्यान से स्टेडी करें और फिर फैसला करें कि आपको क्या टीट्मेंट लेना है क्योंकि मैंने क्या नोट किया है कि अगर आपको इस जर्नी के अंदर एक या दो डॉक्टर ऐसे मिल जाते हैं कि जिनको डिजीज को ठीक करने का अच्छा नहीं होता तो कई बार डिजीज जो है दूसरे बॉड़ी पार्स में जाके और ज्वाइंट्स में एंटर कर जाता है और अभी इंफर्मेशन इतना ज्यादा हो गया वीडियो आइकल में देखता हूँ कि यंग यंग लोग यह भी कह रहे हैं कि तीन मीने में मिमारी को जड़ से कार दिया जाएगा तो बी स्मार्ट बी इंटेलिजेंट और सोच के बैसला करें कि आपको आपके बिजीज के लिए जा फैंस पता है नमस्त्राइब कर दो